आप सबों को ऑटोनोमी पर्व पर ढेर सारे शुभकामना। हम 10 जुलाई को हर साल ऑटोनोमी पर्व मनाते हैं। ऑटोनोमी ये शब्द जो है ये ग्रीक वर्ड से आया हुआ है, ऑटोनोमिया से ऑटोनोमी हुआ है। और ये ऑटोनोमी शब्द दो ग्रीक शब्द से बना हुआ है। पहला है ऑटोस, जिसका अर्थ होता है सेल्फ या स्वयं, और दूसरा है नोमस, ये इसका अर्थ होता है लॉ या नियम होता है, यानी कि हैविंग इट्स ओन लॉ, यानी कि हम लोग कलीसिया के दृष्टिकोण से कहेंगे स्वशासन का अधिकार प्राप्त करना। हमारे कलीसिया दूसरों के द्वारा से जब मिशनरी लोग छोड़ के गए, चलाया जा रहा था उनके अगुवाई के द्वारा, परंतु 10 जुलाई के बाद में स्वयं कलीसिया के अगुओं ने अपने कलीसिया का भार अपने ऊपर में लिया, स्वयं चलाने का जिम्मा अपने ऊपर में लिया, और इस कारण से ऑटोनोमी को हम मनाते हैं। ऑटोनोमी पर्व के विषय में ज़्यादा चर्चा करने से पहले हम कलीसिया के इतिहास पर ध्यान देंगे। हम जब देखते हैं 1842-43 ईस्वी में बर्मा, जो वर्तमान के म्यांमार देश है, वहाँ एक डॉक्टर काम कर रहा था और इस दरमियान में वहाँ के जो करण जाति के लोग थे, डॉक्टर का हत्या कर दिया। उनके हत्या कर देने के बाद में उनके धर्म पत्नी एक धार्मिक परायण व्यक्ति थी, उन्होंने कहा कि मैं इनका बदला कैसे लूँ, और उन्होंने कहा प्रेम के साथ में बदला लेना चाहिए। इसलिए उन्होंने सोचा क्यों ना इनके बीच में सुसमाचार प्रचार किया जाए और उनका जीवन जो कि क्रूरता का जीवन है उसमें बदलाहट ला दिया जाए। इसलिए उन्होंने एक चिट्ठी लिखा जर्मनी को, और जहाँ पर गोसनर साहेब जो कि मिशन के ओर से लोगों को विभिन्न देश में सुसमाचार प्रचार के लिए मिशनरियों को भेजा करते थे, इसलिए उनके पास जब उन्होंने चिट्ठी भेजा तो उन्होंने 4 मिशनरियों को उस बर्मा देश के निमित्त उन्होंने भेजा। और ये 4 मिशनरी थे जिनका नाम हम लोग उनके किताबों में हम पाते हैं। और पहला नाम था रेवरेंड एमिल सत्स, दूसरा नाम था फ्रेडरिक बच, तीसरा नाम था रेवरेंड अगस्तुस ब्रंथ, चौथा नाम था रेवरेंड ई थियोदर यांके। चारों पादरी थे और ये अभिषेक सेवक लोग थे। और ये लोग कलकत्ता में पहुंच जाते हैं और कलकत्ता पहुंचने का उनका तारीख था 31 दिसंबर 1844 और 1844 का आखिरी दिन में लोग पहुंचते हैं। परंतु वहां पहुंचने के बाद में उनको पता चलता है जिस जगह को उनको जाना है, जहां पर सुसमाचार प्रचार करना है, वहां दूसरे अमेरिका बैप्टिस्ट चर्च के मिशनरी आ पहुंचे हैं और वे लोग सुसमाचार प्रचार ऑलरेडी कर चुके हैं, कई लोग ग्रहण भी कर चुके हैं और बहुत सारे लोग प्रभु में आ जा रहे हैं। तब इन्होंने सोचा वहाँ जाना दोनों मिशनरियों के बीच में टकराव की स्थिति होगा, इसलिए वहाँ ना जाए तो अच्छा रहेगा। उन्होंने कलकत्ता में ही बाइबल सोसाइटी के उस समय के जो ये थे अधिकारी थे उनके पास में उन्होंने रहा। उन्होंने कहा यहीं पर लाकर हेबरलिन जो साहब थे, उन्होंने कहा यहीं पर इंतज़ार कीजिए, प्रभु आप लोगों को मार्गदर्शन करे, कहाँ जाना है, कैसे करना है। और काफ़ी दिन ये लोग इंतज़ार करने के बाद 7 फरवरी को उन्होंने आदिवासी लोगों को देखा, जो कि मुंडा, ओराम, खडिया, संताली हो इत्यादि जो आदिवासी लोग हैं, ये बड़ा सरल लोग होते हैं, सीधे साधे लोग होते हैं। कलकत्ता में वे लोग क्या कर रहे, कूली काम करने के लिए गए हुए थे। उनके जीवन को देखा तो उन्होंने कहा, इनके बारे में पूछताछ किया, लगे ये लोग छोटा नागपुर क्षेत्र के हैं, यानी कि झारखंड रांची क्षेत्र के हैं। तब उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम उनके बीच में जाकर सुसमाचार प्रचार करें। इसलिए उन्होंने निर्णय लिया कि हम यहाँ से छोटा नागपुर क्षेत्र के लिए जाएंगे, जहाँ ईश्वर का अगुवाई हमें मिल रहा है। और उन्होंने 25 फरवरी को वहाँ से जाने का निर्णय लिया, आ, क्योंकि जान रहे थे कि उनके लिए बर्मा देश जाना संभव नहीं था। बर्मा देश में दूसरा मिशनरी आ गए थे, अमेरिकन बैप्टिस्ट चर्च के मिशनरी। उनके बारे में थोड़े सा शब्द में इस प्रकार मैं बता दूं। अमेरिकन बैप्टिस्ट चर्च के जो मिशनरी थे उनमें प्रमुख जो थे एडोनीराम जुडसन और उनके धर्मपत्नी। उसके अलावा जॉर्ज नाम का व्यक्ति था, उनके धर्मपत्नी सारा। ये लोग प्रमुख रूप से थे। और इनमें एडोनीराम जुडसन जो थे वो प्रमुख था। उन्होंने ये सोचकर वहाँ गया हुआ था कि कम से कम मैं बर्मा देश में, जो म्यांमार है वर्तमान में, वहाँ पर एक मंडली की स्थापना करूँगा जिसमें 100 विश्वासी लोग गिरजा करने के सक्षम होंगे। परंतु उनके सेवकई के बाद में जब उनका मृत्यु हो जाता है, तब तक में लगभग वो अठारह सौ बारह, तेरह, तेरह में जाते हैं, परंतु उनका मृत्यु जब होती है 1850 लगभग में, तब तक उन्होंने 100 मंडली, एक नहीं 100 मंडलियों की स्थापना किया। विश्वासियों की संख्या 8000 के करीब हो गए थे, परंतु उन्होंने उसके बदले काफी काफी कीमत चुकाया। देखिए, उनका जीवन का पहला पड़ाव है, जब वह यात्रा कर रहा था अपने पत्नी के साथ में, उनका पत्नी प्रेग्नेंट थी, गर्भवती थी, और जब भी पानी जहाज में ये लोग जाते थे वहीं पर उनका गर्भपात हो जाता है, यानी कि अपना पहला संतान को पानी के जहाज में ही ये लोग समुद्र के बीच में खो दिया कहिए। उसके बाद में हम देखने पाते हैं 5-10 साल प्रयास करने के बाद, वे 10-12 साल प्रयास करने के बाद ही बहुत ही कम, यानी 18 लोग ही प्रभु को ग्रहण कर पाए। इसी बीच में अंग्रेज और बर्मीस लोगों के बीच में लड़ाई हुआ, इस कारण से जुडसन को जेल में बंद कर दिया गया और बहुत यातना ताड़ना दिया गया। इस हालत में उसके पत्नी अकेले पड़ गई, अपने संतान को देखभाल करने और अपना खाना पीना जुगाड़ करने, इसमें बहुत सारे उनका तकलीफ हुआ, उनका बीमारी का शिकार हो गए, उनको कई प्रकार के तनाव का शिकार हो गए। अंत में उसका मृत्यु भी हो जाती है। न केवल वो मर जाती है, उसने उनका बेटा का भी डेथ हो जाता है। इस तरह से यह व्यक्ति पहला संतान तो समुद्र के बीच में ही खो दिया था, दूसरा संतान भी खो चुका है, इसने यहाँ उनका धर्म पत्नी भी मर चुकी है। उसके बाद में जो जॉर्ज थे उनका पत्नी सारा, जॉर्ज भी बीमारी के कारण से मर जाने के बाद में उनके पत्नी सारा से ये विवाह कर लेता है। और ये भी काफ़ी साल सेवकाई के बाद में जब बीमार पड़े तब अपना पत्नी को अपने देश के लिए भेजना चाहा, और जब अपने देश के लिए लौट ही रही थी जहाज में ही, पानी जहाज में उनका डेथ हो जाता है और उनका कब्र भी पानी में हो जाता है कहिए। इसके बाद में भी हम देखने पाते हैं इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रभु में लाया। उसमें से एक व्यक्ति का नाम लेना चाहूँगा और वो व्यक्ति था था ब्यू नाम का व्यक्ति। ये अपराधी था, हत्यारा था, तीस से अधिक मर्डर कर चुका था, लेकिन प्रभु का वचन सुनाने के बाद में इनका जीवन बदलाहट हो गया और था ब्यू को उन्होंने प्रभु का सेवक भी बना दिया। और न केवल वह अपने अकेले विश्वास में आया, परंतु अपने साथ में देखिए बारह सौ सत्तर व्यक्तियों को प्रभु में ले आया और इस तरह से उसके माध्यम से काफ़ी सारे लोग प्रभु में आ पाए। इस तरह से उनके बीच में काम किया। जब करेन जाति के लोग थे वहाँ, उनमें से बहुत सारे लोग प्रभु में आ गए। अंत में जब पचास अठारह सौ पचास लगभग में वो बीमार पड़ गया बार बार जुटसन, तो क्या किया, अपने देश को लौटना चाहो। लौटने के क्रम में उसका डेथ भी जहाज में हो जाता है। यानी पानी के बीच में न केवल उन्होंने अपने पत्नी को खोया, एक पत्नी को जिस पानी के बीच में खुद का जीवन भी। इस प्रकार से काफ़ी सारे उन्होंने त्याग के बाद वहाँ मंडली की स्थापना किया और वहाँ अब भी फल फूल रहा है कलीसिया। परंतु हम यहाँ पर देखेंगे चार मिशनरी लोग जिनको बर्मा जाना था, परंतु छोटा नागपुर क्षेत्र आ जाते हैं। उनसे 25 फरवरी को कलकत्ता से लोग निकलते हैं हेबरलिन के अगुवाई में। ये लोग आकर बांकुड़ा नामक जगह में ये लोग डेरा करते हैं और वहाँ पर ये लोग इसलिए कि जून महीना में पहुँचते हैं, फरवरी पच्चीस निकलते जून महीना में पहुँचते हैं बैलगाड़ी के सहारे। और वहाँ पर एक डॉक्टर था, डॉक्टर के पास में जिसका नाम चेक था, उनके पास में वे लोग रहते हैं। वो लोग बरसात वहीं पर रह जाते हैं, वहीं पर रह के ये लोग हिंदी सीखने लगते हैं। हेबरलिन साहब क्या करते हैं, उनको छोड़कर रांची आ जाते हैं ताकि उनके लिए यहाँ जगह तैयार कर सके, ताकि आकर यहाँ रह सके और सुसमाचार प्रचार करे। इसके बाद में वे लोग आखिरी पड़ाव के लिए रांची के लिए लोग पंद्रह अक्टूबर को ये लोग निकालते हैं और यहाँ पर पहुँचते रांची दो नवंबर अठारह सौ पैंतालीस। इसलिए हमारे कलीसिया में विशेष दिन के रूप में याद किया जाता है दो नवंबर। मिशन का आना या विश्वास मिशनरियों का पहुंचना दो नवंबर को होता है। उसके बाद में यहाँ पर अंग्रेज कमिश्नर दो थे। एक तो कमिश्नर जिनका नाम था ओसले साहब और दूसरा डेप्यूटी कमिश्नर था और उसका नाम था हनिंगटन। ये दोनों ने इन चारों मिशनरियों को मदद किया और उन्होंने रातू महाराजा से बात किया। रातू महाराजा ने इनको ज़मीन दान स्वरूप दे दिया, जो कि उस ज़मीन का अनुपात था 121 एकड़ 90 डिसमिल था। और ये कमिश्नर के सहयोग के द्वारा से ये ज़मीन का बंदोबस्त किया गया और सोसाइटी माने चैरिटेबल वर्क के निमित्त और सामाजिक सेवा के निमित्त इनके नाम से किया गया और ये कलीसिया के नाम से अब भी है। और हम देखने पाते हैं ज़मीन होने के बाद में पहला दिसंबर को उन्होंने मिशन स्टेशन के स्थापना किया, जहाँ पर अभी मॉडरेटर का बंगला है और उन्होंने इसका नामकरण दिया है बेतसदा। बेतसदा का अर्थ है कृपा का घर। और कृपा का घर जो बेतसदा है, बेतसदा के नाम से कई सारे चीज़ इंस्टीट्यूशन चलाया जाता है। Bethesda primary school, middle school, high school, Bethesda inter college इत्यादि कई सारे नाम से जाना जाता है, आ, क्योंकि ये नाम शुरुआत में रखा गया। इसके बाद हम देखने पाते हैं ये लोग सुसमाचार प्रचार के अलावा उन्होंने स्कूल की स्थापना किया। स्कूल के माध्यम से क्या किया, उन्होंने बच्चों को पढ़ाने का कोशिश किया, क्योंकि आदिवासी लोग शिक्षित होंगे तब ये उन्नति करेंगे, अपने अधिकार को जानेंगे और जीवन में तरक्की कर पाएंगे। लेकिन लोग आना नहीं चाहते थे स्कूल, उनको घर घर जाकर बच्चों को बुलाना पड़ता था। उनको ये प्रलोभन भी दिया जाता जो सप्ताह भर स्कूल में आएंगे उनको एक आना दिया जाएगा। उस समय के हिसाब से एक आना काफ़ी था, इसलिए काफ़ी लोग पैसों के कारण से भी आने लगे और शिक्षित होने लगे। और समय ऐसा हुआ कि शिक्षित होने के बाद अपने अधिकार को जानने लगे, तब जो उनको शोषण कर रहे थे उनको तकलीफ होने लगा, क्योंकि शिक्षित होने के बाद अपने अधिकारों की बात करने लगे। इसलिए कई लोग ये शिक्षा को तुच्छ भी जानने लगे, जो लोग शोषण कर रहे थे ऐसे वर्ग के लोग। वर्तमान में आप देखिएगा हमारे कलीसिया में जो शुरुआत उन्होंने किया स्कूल के, इसके कारण से प्राइमरी स्कूल 101 लिस्ट के अनुसार हम देख पाते हैं और मिडिल स्कूल चौवन दिखाया जाता है, साथ ही हाई स्कूल बत्तीस हम पाते हैं अपने कलीसिया में। कॉलेज भी हम लोग पाँच छः पाते हैं। इसी के दरमियान में हम लोग देखने पाते हैं थियोलॉजिकल सेमिनारी या थियोलॉजिकल कॉलेज भी, जो हमारे गोस्सनर कलीसिया का एकमात्र थियोलॉजिकल कॉलेज है, जो कि अठारह सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया, शुरुआत किया गया। इसलिए कि विश्वासी लोग बढ़ने लगे तो यहाँ के लिए सेवकों को, सेविकाओं को तैयार करना आवश्यकता था, इसलिए इस कॉलेज का शुरुआत हो जाता है। और दूसरे प्रकार का सेवा स्कूल के अलावा उन्होंने रोगियों की सेवा किया, यानी कि हॉस्पिटल खोलने का जो शुरुआत था मिशनरियों के अगुवाई से ही, यानी कि स्कूल, हॉस्पिटल और उसी के दरमियान ही कई सारे हॉस्पिटल खुल गए। हालांकि वर्तमान में उस हालत में नहीं है। इसमें हम लोग देख पाते हैं रांची में, पुरुलिया में, आमगांव में, टकरमा में यहाँ हॉस्पिटल सब खुला। हालांकि वर्तमान में अस्तित्व नहीं है, वो अलग बात है, परंतु इस हॉस्पिटल सब खुला, काम भी किया और बाद के दिनों में किसी कारणवश वह प्रचलित में नहीं रहा। परंतु पूरे भारतवर्ष में देखते हैं हर एक कलीसिया अपने अपने तरह से हॉस्पिटल स्कूल के माध्यम से देश को सेवा देने का प्रयत्न में लगा हुआ है।
आ, तीसरा जो है ईश्वर का वचन प्रचार करना। ये गांव-गांव घर-घर जाकर लोगों के बीच में प्रचार करते रहे। इस कारण से मिशन स्टेशन के विस्तारित किए और कई नए नए क्षेत्र में, परंतु देखने लगे पाँच साल तक कोई भी व्यक्ति प्रभु का वचन को सुनकर प्रभु में नहीं आए। तब ये निराश हो गए, हताश हो गए और गोस्सनर साहब को चिट्ठी लेकर भेजे, क्या ना हम हम दूसरे तरफ चले जाएं, यहाँ कोई भी ग्रहण करने के लिए जो तैयार नहीं है। गोस्सनर सर उनको कहा, तुम्हारा काम है सुसमाचार प्रचार करना, मन फिराना ये परमेश्वर का काम है। कब उनके मनों को अगुवाई करेगा, फिराएंगे, प्रभु को ग्रहण करेंगे, उनका काम है, आपका काम नहीं है। क्योंकि वह प्रोत्साहन के साथ उनको भेजा था। भजन संहिता एक सौ छब्बीस पाँच और छह पद को उनको पढ़कर उनको अगुवाई के रूप में देकर यहाँ भेजा था और उसी वचन के तहत वे लोग काम करने में आगे बढ़ते रहे। और सबसे पहले बपतिस्मा के रिकॉर्ड के अनुसार कहा जाता है मार्था नाम की एक बालिका, जो कि हम पाते हैं 25 जून को, हम पाते हैं अठारह सौ छियालीस को, यानी कि एक साल बाद ही उनका बपतिस्मा होता है। ये दानापुर की मुस्लिम बच्ची थी, उनको लाकर बपतिस्मा दिया गया, परंतु कुछ देरी के बाद उनका डेथ हो जाता है, मृत्यु हो जाती है। उसका दूसरा दिन 26 जून को हम देखते हैं लोहरदगा के दो बच्चियों को, अनाथ बच्चियों बच्चों को लाया जाता है, जिनका नाम थॉमस और मैरी था। इसके बाद में और अन्य बच्चों का बपतिस्मा होता है, परंतु बड़ों के बीच में पाँच साल तक किसी ने ग्रहण नहीं किया। सबसे पहली बार 9 जून 1850 को चार उरांव भाइयों ने अपने परिवार के साथ बपतिस्मा लिया। वे लोग थे हेताकोटा गांव के डोमन पोड़े, दूसरा था करंड के घुरन और चिताकुनी के केसो और बंधु। इन चार का परिवार। शुरुआत में ये लोग भी विश्वास में नहीं आते थे। मिशनरियों के पास आए, उन्होंने कहा हमें यीशु को दिखा दीजिए, हम यीशु पर विश्वास करेंगे। उन्होंने कहा कि हम यीशु को तो दिखा नहीं सकते हैं, इसलिए ये लोग अड़चन में पड़ गए। ये लोग वापस चले, कुछ दिन के बाद में फिर से आए। उन्होंने कहा कि आप यीशु को नहीं दिखाना चाहते हैं तो मत दिखे, हमें गिरजा में बैठने का अवसर दीजिए। उन्होंने कहा आइए तब। उन्होंने गिरजा में बैठा। बैठने के बाद में वहाँ शुरू से आखिरी तक में कोई यीशु दिखाई नहीं दिया। उनके सोच विचार में ये था कि यीशु को ये लोग छुपा लेते थे, गिरजा के समय में लोग निकालते होंगे और उनका उपासना करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। बाद में उनको पता चला कि यीशु दिखता नहीं है इस दुनिया में 2000 साल पहले तो अभी तो दिखता नहीं है, ईश्वर है, जीवित है, अब भी काम कर रहा है। उसके बाद पूरे परिवार के साथ उन विश्वास किया और बपतिस्मा लिया। उसके बाद मुंडा जातियों में से हम लोग देखते हैं छब्बीस छब्बीस अक्टूबर को अठारह सौ इक्यावन को, उसके एक साल बाद ही बंधिया का साधु मुंडा और बलालोंग का मंगता मुंडा, ये लोग प्रभु को ग्रहण करते हैं पूरे परिवार के साथ में। इस तरह से कलीसिया धीरे धीरे बढ़ने लगता है। इस कारण से कलीसिया के निमित्त यहाँ चर्च बनाने के निमित्त तेरह हजार गोस्सनर साहब ने भेजा और उन्होंने यहाँ पर गिरजाघर बनाना शुरू किया।
अठारह सौ इक्यावन में बनाना शुरू किया, चार साल बाद अठारह सौ पचपन में बनकर तैयार हो गया। एक सौ लोग उस समय तक विश्वास में आ चुके थे और प्रभु के उपासना में शामिल होते थे, इसलिए उन्होंने बड़ा गिरजाघर बनाया। और जब बना के तैयार हुआ आठ सौ लोगों का बैठने की कैपेसिटी के हिसाब से बनाया गया, परंतु वर्तमान हम देखते हैं चार लाख से ज़्यादा विश्वासी लोग इस कलीसिया में पाए जाते हैं। कुछ भी हो, परंतु धीरे धीरे कलीसिया बढ़ने लगा। परंतु कलीसिया जैसे ही बढ़ने लगा, सताहट एक बार आया और अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह हुआ, जिनके कारण से काफ़ी लोगों के बीच में इस प्रकार की भावना हुआ। काफ़ी मसीही लोग इसलिए कि अंग्रेजों के साथ में सेना में भर्ती होकर हमारे विरोध हो रहे हैं, इस कारण से कलीसिया के प्रति ताड़ना हुआ। हालांकि इस प्रकार की ये अफवाह ही था और उस प्रकार की योजना नहीं था, परंतु एक बात था कि सिपाही विद्रोह तो पूरे देश में चला और इस कारण से रांची में भी एरिया में भी आया और इसमें कलीसिया को काफ़ी नुकसान हुआ। विश्वासी लोग तितर बितर हो गए, गिरजाघरों पर तोड़ फोड़ किया गया, संपत्ति लूट लिए गए, विश्वासियों को कई लोगों को मार डाला गया, कई लोगों को घायल किया गया। कुछ विश्वासी अपने जान को बचाने के निमित्त हम देखने पाते हैं कि बिल सेरेंग, जहाँ जिस गांव में हम देखने पाते हैं नदियों के बीच में टापू था, जहाँ जाकर अपने जान को बचाया और उस नदी के बीच में रहकर कई दिनों तक अपने जीवन को सुरक्षित रखा। इस तरह से विश्वासी लोग धीरे धीरे बढ़ते गए। एक साल के बाद में विद्रोह दमित किया गया, विद्रोहियों को भी पकड़ लिया गया, दंड भी दिया गया अपने ढंग से। इसके बाद में कलीसिया में आगे बढ़ते गए, परंतु अठारह सौ अड़सठ में फिर से कलीसिया में विभाजन हो गया। उस समय चौदह मिशनरी थे, पुराना और नए मिशनरी भी थे, उनमें मतभेद होने लगा। वहाँ जर्मन से ही वहाँ अधिकारियों के ओर से कई प्रकार की चीज़ों को लेकर नया और पुराना मिशनरियों में थोड़ा सा भेदभाव की भावना दिखाई दिया। इस कारण से यहाँ भी उसका लहर हुआ और चौदह में से छः जो थे लुथरन कलीसिया को छोड़कर एंग्लिकन कलीसिया में हमेशा के लिए चले जाते हैं और विश्वासी लोग भी उनके साथ में एक बड़ा दल चले जाते हैं, लगभग सात हजार के लोग विश्वासी उनके साथ में चले जाते हैं। परंतु कलीसिया बढ़ते ही जाता है और आता है, बढ़ते बढ़ते उन्नीस सौ में आ जाता है। हम जानते हैं पहला विश्व युद्ध जो कि उन्नीस सौ चौदह अट्ठाईस जुलाई को शुरू हो जाता है और दुनिया में जितने भी देश है दो भाग में विभाजित होता है, एक तरफ ग्रुप के लोग, दूसरे तरफ अपोजिट ग्रुप के लोग। इसी तरह हम देखने पाते हैं कि जर्मनी को इंग्लैंड से अलग आप एक दूसरे के विरोधी देश के रूप में लड़ते हुए वहाँ देखने पाते हैं। कुछ भी हो, परंतु उसका चार साल तक जब युद्ध चला, असर दुनिया भर में हुआ, भारत में हुआ। इसलिए अंग्रेज सरकार जब उस समय शासन था, जर्मन के मिशनरी उनको आदेश दे दे तुरंत देश छोड़कर भाग जाइए, और उनके पास में टाइम नहीं था, इसलिए तुरंत ही उन्होंने 17 जुलाई 1915 को वे लोग अपने देश छोड़कर चले गए। और उन्होंने हड़बड़ी में एक सेंट्रल कमेटी बनाई जिनके हाथ में कलीसिया को सौंप दिया। उसमें रेवरेंड हानुक दत्त लकड़ा जो प्रेसिडेंट के रूप में, और पीटर हुरा जो कि सेक्रेटरी के रूप में, और डीएम पन्ना और निर्मल सोय ये मेंबर के रूप में थे। इनको बनाया सेंट्रल कमेटी के रूप में और इनको कलीसिया का देखभाल करने के लिए एंग्लिकन चर्च के बिशप वेस्टकॉट को उन्होंने काम सौंप दिया। और बिशप ने बहुत ही विश्वासतापूर्वक कलीसिया का देखभाल किया, लुथरान कलीसिया, अपने कलीसिया के अलावा लुथरान कलीसिया की देखभाल किया दो साल तक, 1915 से 1917 तक। लेकिन तब दो साल के बाद में उनको लगा कि क्यों ना सारे विश्वासी हमारे यहाँ आ जाएं, हमारे कलीसिया की संख्या बढ़ जाए। इस कारण से उस समय जो घर बंधु की पत्रिका थी उसमें उन्होंने कुछ लेख लिखना शुरू किया और उस लेख में उन्होंने कुछ बातों को दर्शाया। दोनों कलीसिया प्रोटेस्टेंट कहलाता है। दूसरा बात उन्होंने ये किया, दोनों कलीसिया एक ही प्रकार का विश्वास है और एक ही बाइबल का इस्तेमाल करते हैं। तीसरी बात उन्होंने दर्शाने का, दोनों कलीसिया दो ही संक्रमण, प्रभोज और बपतिस्मा का संक्रमण, इसलिए दोनों में समानता है तो क्यों ना लुथरन वाले हमारे कलीसिया में मिल जाएंगे। इन बातों को लेख में लिखा। उसके बाद में एक मीटिंग हुआ और वह मीटिंग कब हुआ? उन्नीस सौ अठारह में, ये कलकत्ता श्रीरामपुर में हुआ। नेशनल मिशनरी काउंसिल जो हमारे भारतवर्ष का एक बड़ा सा संगठन था, इस संगठन का मीटिंग था। और उस मीटिंग में उन्होंने प्रस्तुत किया कि अब लुथरन कलीसिया के सारे लोग ये चाहते हैं कि हमारे एंग्लिकन कलीसिया मिल जाए। जैसे उन्होंने मीटिंग में इस प्रस्ताव को रखा, उस मीटिंग में पीटर हुराद, निर्मल सोय ये दोनों उपस्थित, उन्होंने कड़ा विरोध किया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उस समय लगभग संतानवे हजार विश्वासी थे हमारे लुथरन कलीसिया में और सारे लोग उसमें जाना चाहते हैं, उन्होंने ऐसा रिपोर्ट दिया। तब इन्होंने जब विरोध किया तब सभा के लोगों ने सोचा सच्चाई इसमें क्या है, चलिए हम जाकर वहाँ इसका पता लगाए। इसलिए उन्होंने एक कमीशन बनाया जिसमें दो भाग कर दिया। चार लोगों का कमीशन था। पहला कमीशन में किसको बनाया? डॉक्टर एस के दत्ता, ये लाहौर क्रिश्चियन कॉलेज का प्रिंसिपल थे, और उनको एक ग्रुप में रखा। उनके साथ में जे जेड हॉज नाम का व्यक्ति था, इनको रखा अपने दल में और उनको एक ग्रुप होकर एक तरफ जाकर सर्वे करना था। दूसरा और ग्रुप बनाया, उसमें थे प्रोफेसर एस सी मुखर्जी, ये श्रीरामपुर कॉलेज के प्रोफेसर थे। उसके साथ ही डॉक्टर फेल्ट, इन दोनों का एक ग्रुप बना। ये लोग एक महीना तक ये छोटा नागपुर क्षेत्र के विभिन्न एरिया में जाते हैं, लोगों के पता लगाते हैं, सर्वे करते हैं, लोगों का विचारों को कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट करने के बाद में वे लोग देखिए मार्च मही फरवरी महीना में शुरू करते हैं, मार्च महीना आखिरी करते हैं, यानी कि लगभग एक दो महीना ये लोग रिसर्च ही करते हैं लोगों के बीच में। और इसके बाद में उनको पता चलता है जो असलियत क्या है।
और इस रिपोर्ट को उन्होंने दूसरे जगह पर उन्होंने लेकर चले जाते हैं, जहां मीटिंग होना था। दूसरा मीटिंग नेशनल मिशनरी काउंसिल का, वो था आंध्र प्रदेश के गुंटूर में हुआ। और ये मई महीना उन्नीस सौ उन्नीस में उन्होंने पाया कि सारे विश्वासी लुथरन विश्वास में ही जीना मरना चाहते हैं। दूसरा उन्होंने पाया कि हम लुथरन कलीसिया को छोड़कर किसी भी गैर लुथरन कलीसिया में ये लोग जाने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। तीसरा उन्होंने ये पाया कि सारे विश्वासी लोग कलीसिया को ऑटोनॉमस होकर स्वयं चलाना चाहते हैं। इन बातों को जब मीटिंग में रखा गया तब वहाँ निर्णय लिया गया कि लुथरन कलीसिया को ऑटोनॉमस घोषणा का तैयारी किया जाए, यानी स्वयं से कलीसिया को कंधे अपने ऊपर लेकर स्वयं चलाने का इसका लिए व्यवस्था किया जाए। इस कारण से ये कमीशन लोग जो चार लोग थे, ये लोग रांची आ जाते हैं सात जुलाई को, सात जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस को, और आठ तारीख, नौ तारीख और दस तारीख, तीन दिन तक यहाँ के सेंट्रल कमेटी के सदस्यों के साथ मीटिंग होता है। इसके साथ ही सेंट्रल कमीशन के अलावा जितना भी डायसिस के जितना भी विभिन्न क्षेत्र में जो चुने गए लोग होते हैं सेंट्रल कमेटी में बैठने के लिए, उनको बुलाया जाता है। ये लोग नौ तारीख को, नौ जुलाई को आ जाते हैं रांची, और दस जुलाई को मीटिंग होता है। मीटिंग के बाद में एक घोषणा पत्र तैयार किया जाता है। रेवरेंड हनुक दत्त लकड़ा के अगुवाई के द्वारा वो घोषणा पत्र तैयार किया जाता है, जिसे पीटर हुरद ने लिखा था। और उस घोषणा पत्र को 10 जुलाई के दिन में रांची के गिरजाघर में पढ़ा जाता है। समय रहता है दोपहर दो बजकर तीस मिनट। और घोषणा पत्र को हम अपने आराधना विधि में पाते हैं। और उस घोषणा पत्र में एक खास बात जो है, सारे लोग शपथ लेते हैं, वो तो है हम अपनी मंडली का कार्य निर्वाह के लिए आत्मशासन का कठिन भार अपने ऊपर लेने को तैयार है। ये जो सेंटेंस है सारे लोगों को उच्चारण करवाया जाता है, दोहराया जाता है। आज भी GEL Church में इन चीज़ों को, इस सेंटेंस को विश्वासियों को दोहराने के लिए कहा जाता है। हम अपने मंडली का कार्य निर्वाह के लिए आत्मशासन का कठिन भार अपने ऊपर लेने को तैयार है। इन चीज़ों को उस समय उस घोषणा पत्र के साथ में जो अधिकारीगण थे सेंट्रल कमेटी के, प्रेसिडेंट हनुक दत्त लकड़ा और सेक्रेटरी पीटर हुराद और मेंबर में ट्रेजरर थे निर्मल सोय और मेंबर में से रेवरेंड ईसा एका और रेवरेंड खिस्तोगिरी तिर्की। इनके अलावा उनहत्तर सदस्यों का उसमें नामकरण था। हालांकि उस सभा में आने वाले कई और लोग भी थे, बहुत सारे लोग आए हुए थे जो कि विजिटर्स के रूप में। और लिस्ट जब देखा जाता है उस दिन का सभा का, उसके अनुसार कहा जाता है रांची से बाईस सदस्य थे, उनका नाम सहित है, परंतु उनका नाम मैं नहीं बोलूँगा। रांची से बाईस लोग थे, बत्तीस लोग थे, बुर्जू से बाईस लोग थे, टकरमा से दो, गुमला से दो, लोहरदगा से छः, चैनपुर से पाँच, किंकेल से तीन, कोरंजो से 4, खूंटी टोली से 3, राजगंगपुर से भी 3, चाईबासा से 3, पुरुलिया से 3, करीमाटी से 1 और कुंद्रा से 2। इस प्रकार उनका लिस्ट पाया जाता है उस दिन का सभा में। और ये लोग घोषणा पत्र पढ़ने के बाद में साक्षी बानी 147 को गाते हैं। गाने के बाद में लोग बैठ जाते हैं और उसके साथ ही कलीसिया ने ऑटोनॉमी को प्राप्त कर लिया। उस दिन के बाद में और एंग्लिकन का और दूसरे लोगों का हस्तक्षेप नहीं रहा। लुथरन कलीसिया स्वयं उन कमेटी और अधिकारियों के अगुवाई के द्वारा विश्वासी लोगों के देन दान से संभाला गया है। बाहरी सहयोग हम लोग ना चाहकर अपने से अपना कलीसिया को संभालने चलाने का कठिन भार अपने ऊपर में ले चुके हैं। जब ऑटोनॉमी लेने के बाद में इस कलीसिया के लिए संविधान बनाने की बात आई और हमारे कलीसिया का संविधान को बनाने में एक व्यक्ति का काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा। वो व्यक्ति था Reverend G A Ruple. Reverend G A Ruple जो कि अमेरिका के लुथरन Church से संबंधित था, इसलिए हमारे कलीसिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, वो United Lutheran Church of America, उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन उसी के आधार पर बनाया हुआ है और उसी से मिलता जुलता ही बनाया हुआ है। और कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद में हमारे सेंट्रल कमेटी के अधिकारियों के अगुवाई के द्वारा 30 जुलाई 1921 को भारत सरकार के सामने सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत 21 दफा के तहत यह रजिस्ट्रेशन हो चुका है। और पहले जो कि था जर्मन लुथरन मिशन के नाम से हमारे कलीसिया जाना जाता था। जब रजिस्ट्रेशन हो उसका नामकरण किया गया Gossner Evangelical Lutheran Church in Chota Nagpur and Assam. और ये कलीसिया दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहा है। आज हम उसका 10 जुलाई मना रहे हैं। सबों को फिर से 10 जुलाई ऑटोनोमी पर्व की शुभकामना। आमीन। यदि अब तक आपने मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया, इसी घड़ी नीचे जो रेड बटन में उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन निकलेगा उसे प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।